जय जय श्री हरिवंश। प्रणाम। आज के भाव में प्रवेश करें एक बार हरि नाम का उच्चारण करके। मनमोहना मुरलीधरा, मनमोहना मुरलीधरा, हे नंद नंदना हे राधा माधवा, हे मनमोहना हे मुरलीधरा, मनमोहना हे मुरलीधरा, हे मनमोहना मुरलीधरा, हे मनमोहना मुरलीधरा, हे नंद नंदना हे राधा माधवा, हे नंद नंदना हे राधा माधवा, हे नंद नंदना हे राधा माधवा। श्री सद्गुरु चरणारविंदो जयति। श्री रामचरित मानस में एक बड़ा सुंदर प्रसंग आता है, जब मिलता है प्रभु को वनवास, भरत जी लौट कर आते हैं, क्योंकि भरत जी की अनुपस्थिति में ये सब घटनाक्रम घटित होता है। जब भरत जी लौट कर आते हैं और भरत जी को सब सूचना मिलती है, तो आकुल व्याकुल भरत जी नंगे पांव दौड़ते हैं प्रभु के पीछे। मार्ग में भरत जी की बड़ी विचित्र स्थिति है। जब भरत जी अपनी ओर देखते हैं रुक जाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते, और जब अपनी माता की करनी की ओर देखते हैं फिर तो भरत जी को प्रतीत होता है कि क्या मुख लेकर मैं प्रभु के सन्मुख जाऊंगा। मन करता है कि लौट जाऊं, अब ये मुख प्रभु के सन्मुख जाने योग्य नहीं है, अब मैं किसी भी प्रकार प्रभु के सन्मुख नहीं हो सकता। लेकिन जब भरत जी प्रभु के स्वभाव का विचार करते हैं, जब प्रभु की ओर देखते हैं, तो बड़ी तीव्र गति से प्रभु की ओर दौड़ पड़ते हैं। और वस्तुतः इस मार्ग पर, भजन के मार्ग पर, भक्ति के मार्ग पर, प्रेम के मार्ग पर प्रभु के स्वभाव की ओर देखकर ही आगे बढ़ा जाता है। प्रथम दिन भी मैंने आपसे निवेदन किया था, इस मार्ग पर पग पड़े ये प्रभु की कृपा है, जीव आगे बढ़े ये प्रभु की कृपा है, और चलता चलता प्रभु का गुण गाता, प्रभु की कृपा मनाता, प्रभु के प्यारे संत भक्तों के सत्संग का प्रसाद पाता, एक दिन प्रभु के चरणों तक पहुंच जाए, ये भी प्रभु की कृपा है। इसमें कारक भी कृपा है, कारण भी कृपा है, और प्रसाद भी कृपा है, परिणाम भी कृपा है।
एक किशोरी कृपा ते जो कछु होए सो होए। और आ, कई बार इस विषय पर चर्चा हुई कि मनमुख से सन्मुख होने के मध्य में क्या है, बस गुरुमुख होना ही है। इन इन संतों के, सदगुरु के वचनों का, शब्दों का आश्रय लेकर ही मनमुख से सन्मुख हुआ जाता है। प्रभु की कृपा है, इन संतों के पास बैठकर आप और मैं भी प्रभु के सन्मुख होने का प्रयास कर रहे हैं। और इसी क्रम में श्री मीरा जी से आप और मैं सीख रहे हैं विनय का भाव, भक्ति का भाव। अपने मन को सीख दे रही हैं मीरा जी, अपने मन से वार्ता कर रही हैं मीरा जी, अपने मन से संपर्क साधा है मीरा जी ने। और मीरा जी की वाणी का चिंतन करके, दर्शन करके ऐसा अनुभव होता है कि अपने मन से वार्ता करते करते एक दिन मन, एक दिन मन अनुकूल हो जाता है। देख लीजिए, मन को नियंत्रित करना ये कोई आ, कठिन क्लिष्ट साधन से बने ऐसा नहीं है। आ, बहुत बार मैं देखता हूं कि साधक लोग बड़े कठिन कठिन साधन करते हैं, क्लिष्ट क्लिष्ट साधन करते हैं, और मुझे तो ऐसा लगता है उसका परिणाम कुछ और ही आता है, उल्टे चित्त कठोर हो जाता है। विशेष रूप से जो भक्ति मार्ग का साधक है वो तो सदा इस बात को ध्यान में रखे कि ये मार्ग, ये रस अति कोमल है, माखन की भांति कोमल। कभी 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 बहुत आग्रह से चित्त कठोर हो जाता है। संतुलन का मार्ग है ये, ना आसक्ति और ना विरक्ति, ये तो अनुरक्ति का मार्ग है, ये तो अनुरक्ति का रास्ता है। और वही संतुलन संत से सीखा जाता है। मुझे तो लगता है कि संत ही संतुलित होता है। संतुलित शब्द में संत शब्द आता है ना, संत ही संतुलित है, इसलिए जीवन का संतुलन साध लिया है। और मैं तो बार बार आप लोगों से कहता हूं, संतुलन ही जीवन की सुंदरता है, न यहां और न वहां, संतुलन ही जीवन की सुंदरता। और मीरा जी ने भी अपनी वाणी में कहीं इसी भाव का समर्थन किया है। स्वयं श्री भगवान गीता में कहते हैं अर्जुन से, युक्ताहार विहारस्य, अर्जुन ना इधर और ना उधर, एक मार्ग है मध्य का, संतुलन का, संयम का, नियंत्रण का। और ये जो मन का नियंत्रण है, ये जो मन का संयम है, आ, कहीं किसी भी प्रकार से मन पर चाबुक चलाकर मन को वश में नहीं किया जा सकता। अत्यंत कठोर होकर, अत्यंत दुराग्रही होकर मन पर नियंत्रण नहीं पाया जा सकता। होते होते तेरी बनत बनत बन जाई, हरि सो लागे रहो मेरे भाई। इसका अर्थ कहीं भी कहीं भी अनुशासनहीन हो जाना नहीं है। इसका अर्थ कहीं भी आ, साधन की ओर से असावधान हो जाना नहीं है। लेकिन इस तथ्य को भी आपको मुझे ध्यान में रखना है कि ये अतिशीघ्र नहीं होगा, ये तत्काल नहीं होगा। अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। बार बार आपको मुझे अभ्यास करना होगा और एक दिन आप और मैं सफल हो जाएंगे। मीरा जी की वाणी पढ़कर मुझे ऐसा लगा कि जैसे आ, कोई यात्रा करे ना एक बहुत गर्म प्रदेश से बहुत ठंडे प्रदेश की। मान लो आपको अपने यहाँ से किसी दूर किसी पहाड़ी प्रदेश में जाना हो, यहाँ वातावरण बहुत गर्म हो, वहाँ बहुत ठंडा हो। अब आप बहुत गर्म वातावरण से जब अपनी यात्रा आरंभ करते हैं ठंडे वातावरण की ओर, तो एकदम चलते ही तो शीतलता नहीं मिल जाती। चलते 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 धीरे धीरे तापमान कम होता है, फिर धीरे धीरे जब आप उस स्थान के निकट पहुंचते हैं और एकदम हिमाच्छादित शिखर, पर्वत श्रृंखलाएं आपको दिखाई पड़ने लगती हैं, उस समय आप भूल जाते हैं आपने कहाँ से आरंभ किया था और बस पहुंचते पहुंचते आप पहुंच गए। बिल्कुल ऐसा ही है, आप मन से वार्ता करिए, मन से आलाप संलाप करिए, आप मन से संपर्क साधिए, बस ये बात बनते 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 बन जाएगी और एक दिन मन संसार के ताप से तप्त इस प्रदेश से निकलकर और प्रभु के चरण कमलों की शीतल छांव में पहुंच जाएगा। लेकिन ध्यान रहे, होते होते ही ऐसा होगा। आज जो भाव मैंने चुना है मीरा जी की बगिया से, जैसे मीरा जी अपने मन को सिखावन दे रही हैं, राम नाम रस पीजै रे मनुआ, राम नाम रस पीजै, तज कुसंग सतसंग बैठ नित, हरि चर्चा सुन लीजै रे मनुआ, राम नाम रस पीजै। और फिर अपने मन से कहा कि अरे मन नहीं ऐसो जन्म बार बार, का जानो कछु पुण्य प्रगटे मानुसा अवतार, साधु संत महंत ज्ञानी चलत करत पुकार, और दासी मीरा लाल गिरधर जीवना दिर चार, रे मन नहीं ऐसो जन्म बार बार। आप जब साधन के मार्ग पर आगे बढ़ेंगे तो आप स्वयं अनुभव करेंगे कि साधन करते करते वो जो आरंभिक काल की कठिनाइयां होती हैं वो धीरे धीरे समाप्त होने लगती हैं। एक साधन की एक सुखद अवस्था आती है। सुखद अवस्था से मेरा तात्पर्य जब मन साधन में सुख पाने लगे, जब साधन में भी रस आने लगे। भक्ति साधन काल में भी सरस है, फलरूपत्वात् नारद जी भक्ति सूत्र में कहते हैं। लेकिन ये बहुत आरंभिक काल में ऐसा नहीं होता। होते होते एक एक स्तर पर जब पहुंचता है साधक, उसकी चेतना का जब ऊर्ध्वगमन होने लगता है, उपासना जब मन को पार करके, बुद्धि को पार करके जब चित्त के धरातल पर पहुंचती है, तब ये सुखद अवस्था साधक को प्राप्त होती है। आपके शब्दों में अगर मैं कहूं तो एक कंफर्ट लेवल, जब जब साधन सुखद होने लगता है। लेकिन ये होगा कहाँ से? आ, अभी कुछ दिन पहले भी मैंने एक विचार निवेदन किया था कि आरंभिक काल साधक के लिए बहुत सुखद नहीं होता, नीरस होता है, वो कठिन होता है, वो कठिन होता है। उस कठिनाई और उस नीरसता से पार जाने का नाम ही साधना है और यही साधन काल का परिश्रम है। मन लगे और साधन करें फिर तो कोई बड़ी बात नहीं है, पर साधक कौन है जो मन न लगने पर भी अपने साधन में लगा रहे। ध्रुवदास जी कह रहे कबहू तो थोरो भजन और कबहू होत विशाल, पर भजनी ऐसो चाहिए छुटे न मन की चाल। कभी कभी नहीं होगा भजन, कभी बहुत होगा, कभी कभी बड़ा मन भाव में भीगा होगा, कभी बिल्कुल रूखा सूखा होगा, कभी इच्छा भी नहीं होगी कि आप उठा ले माला। लेकिन साधक को वहीं सजग रहना है, वहीं सावधान रहना है। मैं फिर दोहराऊं अपने शब्द, मन लगे और साधन हो तो मुझे लग रहा है इसमें तो कोई परिश्रम नहीं है, कोई कठिनाई नहीं है। यद्यपि ऐसी स्थिति भी आती है, ऐसी स्थिति भी आते आते आती है, लेकिन आरंभिक काल में साधक को परिश्रम करना पड़ता है। लेकिन मुझे लगता है कि भाई क्यों घबराएं, इस परिश्रम से क्या घबराना और क्यों घबराना। अरे संसार के लिए कितना पचे कितना मरे, पल पल क्षण क्षण हर दिन हर दिन तो संसार के लिए जीव पचता है मरता है। संत को तो देखकर बड़ी दया आती है। और कबीर साहब कहते हैं अरे चलती चाकी देख के दिया कबीरा रोए, और दो पाटन के बीच में साबत बचाना कोई। अहमता और ममता की चक्की में जीव पिसता ही चला जाता है, पिसता ही चला जाता है। इस पीड़ा का कहाँ अंत आता है, इस पीड़ा की इस पीड़ा की कहाँ समाप्ति होती है। संसार के लिए भी तो कितना परिश्रम करते हैं, कितना पचते मरते हैं। और एक बात आपको मैं अपनी ओर से कह दूं, संसार के लिए किया गया परिश्रम फलदायी हो कि ना हो खबर नहीं, लेकिन प्रभु के लिए किया गया परिश्रम एक दिन अवश्य फल लाता है, और साधारण फल नहीं, परम फल लाता है, प्रेम फल लाता है। और जहां से आज मैंने वार्ता आरंभ की ना कि प्रभु के स्वभाव की ओर देखकर बढ़ा जाता है, और प्रभु का स्वभाव है अरे जगत मजूरी देत है क्यों राखे भगवान। संसार की ओर देखो, संसार की ओर देखो तो भी इस बात का संतोष होता है, संसार नहीं रखता तो भगवान क्यों रखेंगे। और फिर प्रभु का तो विशेष स्वभाव है, नीचे ऊंच करे मेरा गोविंद, काहू पे ना डरे ना डरे। इसलिए साधक घबराए नहीं, घबराए नहीं, लेकिन चलेंगे आप और चलते चलते फिर एक सुखद अवस्था आ जाएगी जब आपको साधन सुखद होने लगेगा। और फिर एक और भी बात है कि साधन काल के जो अनुभव हैं वही आपके सबसे बड़े शिक्षक होंगे। आपके साधन काल के जो अनुभव हैं वही आपके सबसे बड़े शिक्षक होंगे। बहुत सी बातें ऐसी होंगी जिसके बहुत से प्रश्न ऐसे होंगे जिनके उत्तर आपको स्वयं अपने अंतःकरण से मिल जाएंगे। बहुत सी जिज्ञासाएं ऐसी होंगी जिसका समाधान आपके हृदय में बैठा अंतर्यामी कर देगा। संत कहते हैं उर प्रेरक हित चंद, प्रेम प्रभु सबके घट के भीतर विराजमान है। अरे एक बार कोई ईमानदारी से चलकर तो देखे, प्रभु पग, पदे पदे प्रमाणित करते हैं अपने मुख का वाक्य, जिमी बालक राखे महतारी, करऊं सदा तिन्ह की रखवारी। और वैसे भी जो पहुंचा है वो उसकी संभाल करने के कारण ही तो पहुंचा है। प्रभु ने संभाला है तो कोई पहुंचा है, जीव कैसे पहुंच सकता है? अनंत काल से संसार के माया के प्रपंच में पड़ा हुआ जीव अपने स्वभाव को भूलकर, अपने स्वभाव को भूलकर अपनी स्वरूप सिद्धि तक बिना प्रभु के अनुग्रह के कैसे जा सकता है? कोई गया है तो उसकी कृपा से ही तो गया है, और कोई गया है तो हम भी जा सकते हैं।
कोई गया है तो हम भी जा सकते हैं, बस संतों की ओर देखकर, संतों की ओर देखकर प्रभु की ओर आ, कैसे देखना है ये सीखा जाता है। और जहाँ से मैंने आज की वार्ता आरंभ की, जब भरत जी ने देखा ना प्रभु के स्वभाव की ओर, तो भरत जी दौड़ पड़े। हमारे ध्रुवदास जी एक बड़ी प्यारी बात कहते हैं, वो कहते हैं, कुंवरी किशोरी नाम सो उपजो दृढ़ विश्वास, करुणा निधि मृदु चित्त अति ताते बढ़ी जिय आस। ध्रुवदास जी कह रहे कि जो मैं करने जा रहा हूं, अपनी ओर देखता हूं, अपनी ओर देखता हूं तो अपनी मूर्ता पर हंसी आती है कि अरे कहां तू और कहां वृंदा विपिन, ये क्या कहने चला है। पर कुंवरी किशोरी नाम सो उपजो दृढ़ विश्वास, ये जो मेरी श्वासों में ये रचा बसा है ना, राधा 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 राधा, इस नाम की कृपा से और इस नाम की कृपा से जो मेरे हृदय में श्री स्वामिनी जी के स्वभाव का किंचित प्रकाश हुआ है, उनके स्वभाव का आश्रय लेकर ये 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 लीला गान करने का साहस करता हूं। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है, आप आरंभ करेंगे तो जैसे गर्म प्रदेश से यात्रा की तो आरंभ तो गर्मी से ही किया जाता है, पहुंचते पहुंचते वो शीतल हवा का झोंका आपको कभी लगता है, चलते चलते वो स्थिति आती है। ऐसे आप आरंभ करेंगे, हो सकता है कि कभी कभी आपको लगे कि क्या कर रहे हैं आप, अपने मन से क्या बात कर रहे हैं, लेकिन ये ये बड़ा महत्वपूर्ण है, अत्यंत महत्वपूर्ण। और कल भी मैंने आपको कहा था मैं किसी भी संत की वाणी गाऊंगा, लेकिन उस संत ने जो कहा है, उस संत ने जो उपदेश दिया है, वो अपने मन को ही दिया है। उस संत ने जो सिखाया है अपने मन को सिखाया है, और अपने मन को सिखाकर ही कोई सीखा है, अपने मन को साध कर ही कोई सधा है, कोई सिद्ध हुआ है। तो आज का जो पद है इसको पढ़कर ऐसा लगता है कि मीरा जी ने पहले अपने मन को प्रभु के पास बैठाना आरंभ किया, फिर मन को थोड़ा रस आने लगा और फिर मन आनंद की अवस्था में पहुंचा। और जब आनंद की अवस्था में पहुंचा फिर मन से कहती है मीरा जी, फागुन के दिन चार होरी खेल मना रे, फागुन के दिन चार, बिन कर ताल पखावज बाजे, बिन कर ताल पखावज बाजे।
अणहद की झणकार, होरी खेल मना रे, फागुन के दिन चार, होरी खेल मना रे। और ये पद पढ़कर मैं एक बात और निवेदन करना चाहूंगा कि ज्ञानी भक्त हो कि न हो, लेकिन भक्त ज्ञानी होता ही है। श्रुतियों का ज्ञान भक्त के हृदय में बिना किसी प्रयास के सहज स्फुरित होता है, प्रकट होता है। और हमारे श्री डोंगरे जी महाराज एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कहते थे, वो कहते थे जो ज्ञान जन्म लेता है, जो बाहर से ग्रहण किया जाता है, जो ज्ञान जन्म लेता है किसी प्रयास से, किसी साधन से, तो जन्म लेने वाले का तो मरना तय है, लेकिन जो ज्ञान प्रकट होता है वो जीव को उसके परम पुरुषार्थ की सिद्धि कराता है, उसको उसके लक्ष्य तक पहुंचाता है। तो भक्ति की कृपा से, प्रभु के चरण कमलों के ध्यान की कृपा से, चिंतन की कृपा से श्रुतियों का समस्त ज्ञान भक्त के हृदय में बिना किसी परिश्रम के प्रकट होता है। हमारे मानव सेवा संघ के स्वामी श्री शरणानंद जी महाराज, मैं उनका बड़े आदर से स्मरण कर रहा हूँ क्योंकि इस शताब्दी के अद्भुत महापुरुष हुए। वो कहा करते थे जिसकी गति मति रति प्रभु के चरण कमलों में स्थिर हो जाती है, वेद का ज्ञान उसके हृदय में बिना किसी प्रयास के सहज ही प्रकट होता है। और जो ज्ञान प्रकट होता है, जो ज्ञान भीतर से प्रकट होता है, वो ज्ञान रोम रोम को प्रकाशित करता है। उस ज्ञान में अहंकार का लेश नहीं होता, उस ज्ञान में दंभ आने का भय नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो ज्ञान प्रभु के चरण कमल की कृपा से प्रकट हुआ है। वो ज्ञान शुद्ध है, वो ज्ञान विशुद्ध है, वो ज्ञान सात्विक है, वो ज्ञान आत्म कल्याण कराने वाला है। तो मीरा जी के कुछ पद ऐसे हैं जिसमें श्री मीरा जी ने ज्ञान मार्ग की बड़े अद्भुत रहस्य उजागर किए हैं और गाते गाते बड़े सहज में वेद वेदांत के वो अद्भुत सिद्धांत सूत्र मीरा जी प्रकट कर देती हैं। तो आज का पद जो है इसमें ज्ञान भी है, इसमें भक्ति भी है, और ज्ञान और भक्ति का संयोग हो, ज्ञान और भक्ति का संयोग हो तो प्रेम प्रकट होता ही है। ज्ञान और भक्ति के संयोग का परिणाम ही है प्रेम का प्राकट्य। सो मीरा जी कहती हैं अपने मन से, फागुन के दिन चार होरी खेल मना रे, बिन करताल पखावज बाजे अनहद की झणकार रे, और बिन सुर राग छतीसों गावे रोम रोम रणकार रे। यहाँ मीरा जी उसी प्रेम के संगीत की बात कर रही हैं जिसकी चर्चा आपने मैंने कई बार की कि जब शांत होता है मन का कोलाहल, जैसी संकल्प विकल्प मौन हो जाते हैं, जैसी नाम जप की कृपा से कामना नष्ट होने लगती है, और जब कोई कामना नहीं रहती, उसी परम शांति में, उसी परम शांति में प्रेम का ये ये अद्भुत नाद प्रकट होता है, जिसे मीरा जी कह रही है बिन करताल पखावज बाजे और अणहद की झड़कार रे। वो एक ऐसा स्वर, मुरलिया बाज रही, उसमें उसमें असीम माधुर्य, उसमें अनंत शांति एक साथ हृदय में प्रकट होते हैं। और मीरा जी कह रही है बिन सुर राग छतीसु गावे, गाने वाला कोई नहीं है, स्वर कोई नहीं है, लेकिन संगीत है। स्वर नहीं है लेकिन संगीत है, और सब राग बज रहे हैं समय समय पर, भिन्न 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 भावनाएं भक्त के अंतःकरण में प्रक, प्रकट होती हैं। और मीरा जी कह रही है रोम रोम रणकार रे, रोम रोम झनकृत होता है। आ, यहाँ आकर यहाँ आकर वाणी असमर्थ हो जाती है। फिर भी मीरा जी की वाणी में तो अद्भुत सामर्थ्य है कि उस देश की बात मीरा जी शब्दों से प्रकट कर रही हैं जिस देश की बात तक मन वाणी नहीं जाते, उसी को मनवाणी से प्रकट कर देना, ये निश्चित रूप से किसी समर्थ संत की वाणी का ही प्रभाव प्रताप हो सकता है। लेकिन फिर भी मैं यहाँ ये कहूँगा, है ये अनुभव गम्य। क्या कहना चाह रही है मीरा जी? केवल मीरा जी के शब्दों में प्रकट इस आनंद को संकेत समझकर इस ओर बढ़ने का प्रयास किया जा सकता है और किया जाना चाहिए। आहा, आगे कहती है मीरा बाई सा, सील संतोख की केसर घोली, सील संतोख की केसर घोली, प्रेम प्रीत पिचकार रे, प्रेम प्रीत पिचकार रे। उड़त गुलाल लाल भयो अंबर, उड़त गुलाल लाल भयो अंबर, बरसत रंग अपार रे, फागुन के दिन चार रे। सील संतोख की केसर घोली, ये ये उस प्रेम देश की होली का वर्णन मीरा जी कर रही हैं और अपने मन से कह रही है फागुन के दिन चार, अर्थात जैसे वर्ष में कुछ दिन के लिए आता है ना फागुन का महीना, जब होली के उत्सव का आनंद लिया जाता है, ऐसे ही मीरा के लिए अनंत अनंत जन्म संसार में भटकने के बाद, प्रभु से बिछड़ने के बाद, अरे अब प्रभु की कृपा से तुझे ये नर तन मिला है, ये नर देह मिली है और ये चार दिन का जीवन तेरे हाथ आया है। ये चार दिन आए हैं फागुन के। फागुन के दिन चार होरी खेल मना रे, फागुन के दिन चार। ये चार दिन मिले हैं फागुन के। अरे मन, इसमें जी भर के अपने प्राण प्रियतम के संग होली खेल। और होली कैसे खेल? अब होली में क्या है? गीत है, संगीत है, रंग है, पिचकारी है। यहाँ गीत कैसा है, संगीत कैसा है? बिन करताल पखावज बाजे, अनहद की झणकार। वो अनहद का नाद है और बिन सुर राग छतीसु गावे, रोम रोम रणकार। और जब समाप्त हो गई सारी कामनाएं, मति हो गई निष्काम, चित्त हो गया निष्कलुष, उस नीरव शांति में प्रेम का वो दिव्य संगीत प्रस्फुटित हुआ। और ऐसा प्रस्फुटित हुआ कि रोम रोम झनकृत हो रहा है, रोम रोम से बह रही है वो वो संगीत की माधुरी, वो प्रेम की धारा। और मीरा जी के लिए रंग कैसा है? सील संतोख की केसर घोली, शील संतोष की केसर घोली, और प्रेम प्रीत पिचकार रे। प्रेम और प्रीत की पिचकारी में मैंने शील और संतोष का रंग डाला। ये शब्द मुझे अत्यंत प्रिय है, शील। आ, मैंने कई बार व्यासपीठ से भी निवेदन किया कि कभी-कभी प्रज्ञा के अभाव में भावुकता भटक जाती है। भाव के नाम पर मैंने बहुत लोगों को ऐसे उच्छृंखल होते हुए देखा है। एक बात मैं आपको अपने छोटे से अनुभव से बड़ी विनम्रता पूर्वक निवेदन करूं, भाव से सुंदर इस संसार में और कुछ नहीं है। भाव से श्रेष्ठ इस संसार में कुछ नहीं। भाव ही तो है जिसमें प्रभु विराजमान होते हैं। भाव उच्छृंखल नहीं हो सकता। भाव सदा सुंदर होगा, गरिमामय होगा, शालीन होगा, शांत होगा, सुमधुर होगा, सुरम्य होगा। कभी-कभी देखता हूं ना, भाव के नाम पर कैसी भी मनमानी करने लगते हैं कुछ लोग। भाव के नाम पर उच्छृंखलता होने लगती है, भाव के नाम पर कोलाहल होने लगता है। अरे भाव से सुंदर और क्या है जिसमें भगवान बसते हैं। भक्त का भाव शालीन होता है, सुमधुर होता है, गंभीर होता है। वो एक साथ गंभीर भी होता है, गहन गंभीर, और सर्वोच्च सर्वश्रेष्ठ भी होता है। तो ये जो शील शब्द है, मुझे लगता है ये गुण भक्त में अवश्य होना चाहिए, साधक में अवश्य होना चाहिए। यदि वो वस्तुतः प्रेम प्रभु की साधना कर रहा है तो शीलवान हो, सहनशील, एक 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 अद्भुत सा संकोच होता है उसके पास, एक लज्जा होती है, एक विनम्रता होती है। कैसा शील है सुदामा का, कैसा शील है सुदामा का, कैसा शील है विदुरानी का, कैसा शील है आ, माता शबरी का। भक्तों की ओर देखकर खबर पड़ती है शील क्या है। और मीरा कह रही प्रेम की होली इसी शील और संतोष की केसर घोलकर प्रेम की पिचकारी में रंग भरकर खेली जा सकती है।
उड़त गुलाल लाल भयो अंबर, बरसत रंग अपार रे, फागुन के दिन चार। उड़त गुलाल लाल भयो अंबर, बरसत रंग अपार रे। और इस प्रकार शील और संतोष की केसर घोलकर कोई प्रेम और प्रीत की पिचकारी में भरकर रंग चलाए तो फिर मीरा जी कह रही हैं धरती आकाश सब रंग में रंग जाते हैं, जित देखो तित श्याममयी है। और फिर बरसता है प्रेम का वो रंग और अपार, ऐसा बरसता है कि रोम रोम भीग जाता है। घट के सब पट खोल दिए हैं, घट के सब पट खोल दिए हैं, लोक लाज सब डार रे, फागुन के दिन जार। और ये है मन मस्त मगन, मन मस्त मगन, मन मस्त मगन अब क्यों बोले। मीरा जी कह रही है घट के सब पट खोल दिए हैं, अब भीतर बाहर से, मनसा वाचा कर्मणा, तन से मन से प्राणों से, अब मैं अपने सांवरे की, मेरा सांवरा वेरा मायरे में तो सांवरे रंग राची, लोक लाज सब डार रे। और यहाँ एक संकेत ये भी है, एक स्थिति भक्त के जीवन में आती है जब वो विधि निषेध के बंधनों से मुक्त हो जाता है, जब उसका जीवन, उसका मन, उसकी बुद्धि, उसका चित्त, उसका एक एक संकल्प, उसकी एक एक चेष्टा, उसकी एक एक श्वास प्रभु नियंत्रित करते हैं। होरी खेल पीव घर आए, होरी खेल पीव घर आए, सोई प्यारी पिए प्यार रे, फागण के दिन चार। मीरा के प्रभु गिरिधर नागर, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, चरण कंवल बलिहार रे, चरण कमल बलिहार रे, फागुन के दिन चार। होरी खेल पीव घर आए, सोई प्यारी पिए प्यार रे। मीरा कह रही है कि अरे ऐसी प्रेम की होली खेल कर प्रियतम को अपने मन मंदिर में बैठाया जाता है, इसी इसी उत्सव के लिए प्रभु को बुलाया जाता है, और ऐसा उत्सव खेलने के लिए, ऐसे उत्सव में सम्मिलित होने के लिए ही प्रभु पधारते हैं। मैं बार बार आपसे कहता हूं ना कि आप जन्माष्टमी मनाते हो, रामनवमी मनाते हो, सो तो ठीक है, बाहर आप खूब पसारा करते हो, सो अच्छा है, प्रभु का प्राकट्य का उत्सव मनाना ही चाहिए, पर वास्तविक उत्सव कब है? जब यहाँ उत्सव हो, जब जब रोम रोम में झणकार हो, जब रोम रोम में झनकृत हो वो प्रेम का संगीत। मनुष्य का जन्म तो कम से कम ये उत्सव मनाने के लिए मिला है। अरे हृदय उसका मंदिर बनाने के लिए ही तो मिला है। सो मीरा कह रही होरी खेल पीव घर आए, सोए प्यारी पिए प्यारे, ऐसी होली खेली है मैंने प्रीतम के संग और मेरे प्रेम में रंग कर अब प्रियतम मेरे हृदय मंदिर में विराजमान हुए हैं। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, चरण कंवल बलिहार रे। और मैं तो सदा कहता हूँ भाई, ये जब मीरा जी मीरा के प्रभु गिरधर नागर कहती हैं तब तो मीरा जी पर सर्वस्व न्यौछावर करने का मन करता है। मैं मैं तो केवल अपने आधे अधूरे से मन से कल्पना भर करता हूँ कि क्या स्थिति होती होगी जब मीरा जी का हृदय ये कहता होगा, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, चरण कंवल बलिहार रे, फागुन के दिन चार। तो आज तो मीरा जी ने ऐसी होली खिलाई है अपने मन को, सिखावन भी दी है कि अरे मन, यहीं से आरंभ किया है बाईसा ने कि अरे मन, चार दिन के लिए ये जीवन मिला है, फागुन के दिन चार, जी भर के प्रभु के संग होली खेल, शील और संतोष की केसर घोल और प्रेम और प्रीत की पिचकारी में भर कर रंग दे स्वयं को भी और अपने प्रियतम को भी। तेरा प्रियतम, तेरा प्रियतम तुझसे ऐसी होली खेलने की ही प्रतीक्षा कर रहा है। होली खेल के प्रियतम घर आएंगे, जी भर के उनको निहारना और चरण कमलों की बलिहारी लेना। आज तो मैं कुछ और नहीं कहूंगा, इसी भाव का आनंद लीजिए। कल फिर आपसे मिलना होगा। श्री हरिवंश प्रणाम।